हेलो दोस्तों, Devotion Institute में आप सभी का स्वागत है। हमारा trigonometry का अगला सेशन, आज हम बहुत इंपॉर्टेंट 15 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। ध्यान दीजिएगा, प्रश्न संख्या 141 ये आपके ssc cgl mains में पूछा हुआ प्रश्न है। सभी लोग ध्यान दीजिएगा, क्या बोला है, x sin की पावर तीन थीटा, y cos की पावर तीन थीटा और ये किसके बराबर है, four sine theta cos theta. <clears throat> ये इंफॉर्मेशन गिवन है और आपको कहा गया कि x sin theta minus y cos theta ये है जीरो। ये इंफॉर्मेशन अवेलेबल है और आपको यह भी कहा गया कि साइन थीटा और कॉस थीटा बिल्कुल बराबर नहीं है, आपको x square plus y square की वैल्यू निकालनी है। इसको कैसे किया जाए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है, आंसर तो आए लेकिन कम से कम टाइम में किस तरह से आए। मैं आपको बताना चाहूंगा, ये प्रश्न, ये प्रश्न इस तरह के प्रश्न अनेकों बार एग्जाम में आ रहे हैं और स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा गलती कर रहे हैं। इस प्रश्न के माध्यम से मैं आपको यह बताने की कोशिश करूंगा कि हम एक रेशो नाम का कॉन्सेप्ट जो लगा देते हैं जल्दीबाजी में, वो कब लगाना चाहिए, कब नहीं लगाना चाहिए, किन प्रश्नों में लगेगा, किन प्रश्नों में नहीं लगेगा। तो ये एक प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले अपन एक तरीके से करते हैं, फिर सीखते हैं। जरा देखिएगा, अगर मैं यहां बातचीत करूं तो जो इंफॉर्मेशन मेरे को गिवन है, क्योंकि पूछा तो ये है x square plus y square और इंफॉर्मेशन नंबर वन ये है, इंफॉर्मेशन नंबर टू ये है। यहां मैं अगर बात करूं तो यहां जीरो है तो वैल्यू मैं यहां से ले सकता हूं। क्या कह सकता हूं मैं, x sin theta बराबर y cos theta. बताइए, यहां पर मैं कह सकता हूं x sin theta बराबर y cos theta. बहुत ही ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, समझिए। 141वां प्रश्न है, 141, कितना टारगेट है हमारा, 250। 250वां प्रश्न हो जाए फिर कमेंट करके बताना मेरे को कि कुछ छूट गया क्या। कुछ नहीं छूटेगा, लेकिन अभी उसमें काफी सारे प्रश्न बाकी हैं। जरा ध्यान दीजिएगा, यहां अगर मैं बात करूं तो मुझे यहां जो प्रश्न पूछा गया, x और y की वैल्यू पूछी है, x square plus y square. मैं कुछ यहां रखने की कोशिश करूंगा क्योंकि x variable यहां पर भी है, y variable यहां पर भी है, तो मुझे साइन और कॉस के लिए कुछ पुट करना पड़ेगा, तभी तो कुछ बात बनेगी। तो साइन और कॉस के लिए मैं करूं तो साइन बटा कॉस में इधर ले आता हूं और यहां मैं बात करता हूं y बटा x, y बटा क्या बताइए, x। तो अक्सर लोग क्या कर देते हैं कि x की जगह y रख देते हैं और cos की जगह x रख देते हैं और रख करके काम करते हैं। कैसे करते हैं जरा देखिए, मैं अगर साइन की जगह पर, साइन की जगह पर y रखूं तो कैसे बनेगी इक्वेशन एक्स वाई क्यूब, बताइए, क्योंकि साइन थीटा को तो मैं y बोल रहा हूं, तो साइन क्यूब है तो y cube कर दीजिए। और अगर मैं y की बात करूं तो कॉस की जगह पर क्या रखूंगा, x, तो मैं कहूंगा x cube. बराबर में बात करूं तो four x y, four x y, क्योंकि साइन थीटा और कॉस थीटा को हम x और y बोल रहे हैं, यहां पर y और x है। अगर मैं यहां गौर करूं तो एक्स वाई मैं पूरी इक्वेशन में दोनों तरफ से उड़ा सकता हूं। आपको पता है ना, किसी भी इक्वेशन में एक समान संख्या से भाग देने से या मल्टीप्लाई करने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहां सब जगह से अगर एक्स वाई उड़ा दें तो यहां केवल वाई स्क्वायर बचने वाला है, यहां पर केवल एक्स स्क्वायर बचने वाला है और यहां पर केवल चार बचने वाला है। और आंसर आ चुका है x square plus y square बराबर चार, जो कि ऑप्शन नंबर ए है, जो गलत है। ढंग से समझ रहे हैं ना मेरी बात को, जानबूझकर मैंने ऐसा किया क्योंकि ये जो आंसर है चार वो गलत है। आपने क्या किया इस प्रश्न में, रेशो की अप्रोच अप्लाई की है। रेशो की अप्रोच का मतलब क्या हुआ, साइन की जगह पर वाई रख दिया, कॉस की जगह पर एक्स रख दिया। क्या हम ऐसा कभी भी नहीं कर सकते? नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन एक अच्छा स्टूडेंट वो होना चाहिए जिसको यह हमेशा पता हो कि कब कर सकते और कब नहीं कर सकते। तो यह सारा पार यानी कि घातों का कमाल है। वो क्या है जरा देखिए, जहां पर मैं ये अप्लाई कर रहा हूं, जहां पर मैं ये अप्लाई कर रहा हूं उसमें लेफ्ट और राइट साइड देखिए, लेफ्ट और राइट साइड देखिए। अगर मैं यहां बात करूं तो पावर में तीन में चल रहा हूं, कितनी पावर में चल रहा हूं, तीन में। इधर जबकि वन मल्टीप्लाई वन तो पावर तो जुड़ जाती है, तो पावर दो है। ध्यान से सुनना मैं क्या कह रहा हूं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। तो लेफ्ट साइड में कितनी पावर है, तीन, और राइट साइड में कितनी है, दो। ये मिसमैच है, नहीं चलेगा। इस प्रश्न में आप रेशो अप्लाई नहीं कर सकते, इसको प्रॉपर तरीके से ही करना पड़ेगा। अगर यहां पर एक्स स्क्वायर हो, साइन स्क्वायर होता तो चल जाता, कोई तकलीफ नहीं थी। यानी इधर पावर तीन है, इधर भी तीन है, तो रेशो अप्लाई कर दो। इधर दो है, इधर दो है, रेशो अप्लाई कर दो। इधर एक है, इधर एक है, रेशो अप्लाई कर दो। अच्छा, इधर और इधर का मतलब ऊपर और नीचे भी होता है। लेफ्ट और राइट का मतलब ऊपर और नीचे कैसे होता है? क्योंकि four sine theta cos theta को मैं नीचे भी तो ला सकता हूं। बताइए, इसको यहां लाऊं तो एक ही बात है। यानी कि ढंग से मैं क्यों कह रहा हूं बहुत जोर देकर बार बार, क्योंकि लेफ्ट और राइट को आप ऊपर और नीचे भी कह सकते हो। इसीलिए यह प्रश्न का उत्तर चार नहीं हो सकता, चार बिल्कुल नहीं हो सकता। क्या करें जरा सारे बच्चे ध्यान दीजिएगा। देखो, अगर मैं यहां बात करूं स्पेस नहीं है तो अगले पेज पर जाना पड़ेगा मेरे को। एक्स साइन क्यूब थीटा और यहां पर है y cos cube theta, देखो ऐसा कैसा लिखा हुआ है, और वहां पर है four sine theta cos theta, four sine theta cos theta. अब आप जरा समझने की कोशिश कीजिएगा यहां पर गड़बड़ी क्या हुई, मैं आपको बताऊं। ये y और x तो सही है, y और x तो सही है, लेकिन ये y और x ratio है, रेशो एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। तो ये y का कुछ गुना है, अब कितना गुना है ये पता नहीं, और ये x का भी कुछ गुना है, टाइम्स है, वो कितना है ये पता नहीं। तो आप उसको क्या कर सकते हैं, k times मान सकते हैं, तो y के हो जाएगा और x के हो जाएगा। और अब साइन और कॉस की वैल्यू को आप ऐसा पुट करेंगे, y का कुछ गुना और x का कुछ गुना, तो रिजल्ट्स जो निकलकर आएंगे आपके पास वो यहां पर k के साथ में रह जाएंगे और एग्जैक्ट पूरी एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर नहीं मिल पाएगा। इतना सा होमवर्क समझो, करके देखो। अब जो करना है एग्जाम में वो क्या करना है जरा देखिए। अगर हम बात करें तो हमने क्यों नहीं पुट किया यहां पर रेशो को, क्योंकि इधर रेशो, अ, पावर तीन है, उधर पावर दो है, दोनों तरफ मिसमैच हो रहा है। अब कैसे करें इसको, देखो x sin theta बराबर y cos theta दिया हुआ है, तो x sin theta, एक बार जरा प्रश्न पे गौर कीजिएगा, यहां क्या लिखा हुआ है, sin cube theta y cos cube theta sin theta cos theta, और जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है वो इंफॉर्मेशन क्या बोल रही है, x sin theta, x sin theta बराबर y cos theta, x sin theta बराबर y cos theta. लिखा तो ये था x sin theta minus y cos theta बराबर जीरो, ये मैंने ऐसा लिख दिया। अब जरा समझने की कोशिश करो, एक अच्छा लर्नेड स्टूडेंट वो है जो प्रश्न का प्रारूप देखते ही समझ जाए, और जितनी ज्यादा आपकी प्रैक्टिस होगी उतना ये काम फटाफट होगा। इधर देखो, मुझे एक बात बताइए, इधर केवल साइन है, इधर केवल कॉस है, और इधर साइन और कॉस दोनों है, तो क्या करें बताइए। इधर साइन भी है कॉस भी है, मैं एक चीज हटा सकता हूं, यहां पर कॉस है लेकिन साइन नहीं है, और यहां पर साइन है लेकिन कॉस नहीं है। अगर मैं कुछ कॉमन निकालना चाहूं, कॉमन सेंस लगाओ, क्या बोल रहा हूं मैं, अगर मैं इसमें से कुछ कॉमन निकालना चाहूं तो मुझे क्या चाहिए, या तो इधर मुझे कॉस मिल जाए तो कॉस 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 मिल जाएगा, या मुझे यहां साइन मिल जाए तो साइन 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 मिल जाएगा। आपका जो दिल करे वो कर सकते हो। आप चाहो तो इसको कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, उधर देखो लिखा हुआ है x sin theta की जगह y cos theta लिख सकते हो, या y cos theta की जगह x sin theta लिख सकते हो। जो दिल करे, जो मन करे वो कर सकते हो। कैसे देखो, x sine cube theta है, जिसमें से x sine theta की जगह मैं y cos theta लिख सकता हूं। X sin क्यों लिखा मैंने? क्योंकि मुझे कुछ ना कुछ काटना है। Y cos theta कर सकता हूं। अब sin तो एक तो चला गया, बचा क्या? Sin square theta. क्या बचा? Sin square theta. यहां पर क्या है? Y cos cube theta, और यहां पर क्या है? Four sine theta cos theta. अब जरा समझिए, मैं जानबूझकर cos को लेकर आया, इस cos को मैं काट देता हूं यहां से। अगर मैं cos को यहां से काटूंगा तो ये cos square बच जाएगा और यहां से मैं cos को काट सकता हूं। तो आप देखिए y sin square theta plus y cos square theta बराबर फोर साइन थीटा, इसमें से y मैं कॉमन ले सकता हूं, तो ब्रैकेट में मुझे क्या मिल रहा है? Sine square theta plus cos square theta, और इसकी वैल्यू क्या है बताइए? Four sine theta. आप जानते हैं sine square theta cos square theta one होता है, तो y की वैल्यू मुझे क्या मिल गई बताइए? Four sine theta. जिस तरह से y की वैल्यू मिल गई, जिस तरह से y की वैल्यू मिल गई, उसी तरह से x की वैल्यू भी मिलनी चाहिए। अब x की वैल्यू कैसे मिलेगी, जरा इधर देखिए। X की वैल्यू चाहिए तो x को तो रहने दो, बाकी को उड़ा दो, क्योंकि y तो मुझे मिल चुका, तो y को उड़ा दो तो क्या करोगे? Y की वैल्यू क्या है? फोर साइन थीटा। तो इस y की जगह पर क्या रख सकते हो? Y की जगह पर रख सकते हो four sine theta cos theta. अब जरा देखिए, x sin theta के बराबर क्या है? X sin theta के बराबर था y cos theta, और y को आपने क्या बोला? Four sine theta. Sine theta sine theta काट दीजिए तो x की वैल्यू क्या आ गई? Four cos theta. देखिए कॉन्सेप्ट्स को सीखने के लिए हम आसान प्रश्न ले सकते हैं, लेकिन आपको एग्जाम में पास करवाने के लिए अब जो प्रश्न आगे आएंगे वो टफ से टफ ही आने वाले, और बिल्कुल जो कि एग्जाम में भी अब पेपर आसान नहीं आता, पेपर अच्छे से अच्छे आता है, जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना काम होता चला जाएगा। अब काम खत्म, x की वैल्यू आ गई, y की आ गई, पूछा क्या था? X square plus y square. तो अगर x का भी स्क्वायर है y का भी स्क्वायर है, तो इन दोनों का भी स्क्वायर चाहिए। दोनों का स्क्वायर क्या होगा? 16 sine square theta plus 16 cos square theta. 16 common ले लीजिए, क्या बचेगा? Sine square theta plus cos square theta, जिसको वन बोलते हैं आप, इसका वन मतलब है। तो आपको finally x square plus y square की वैल्यू क्या मिल गई? सोलह, सिक्सटीन। तो यहां पर जो प्रश्न है उसका सही उत्तर बी ऑप्शन होगा, ना कि ए। बहुत सारे लोग ए आंसर दे देते हैं जल्दीबाजी में, कोई तकलीफ नहीं है, रेशो आप जरूर इस्तेमाल कीजिए, लेकिन रेशो का इस्तेमाल सिर्फ तब कीजिएगा जब लेफ्ट और राइट में पावर एक समान हो। लेफ्ट और राइट कह लीजिए या ऊपर और नीचे कह लीजिए, पावर एक समान हो तो अब आप कर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं कर सकते, वरना आपको प्रॉपर तरीके से देखना पड़ेगा। अब इस प्रोसेस को मैं जल्दी कर सकता था, क्योंकि जैसे मैंने ये लिखा साइन स्क्वायर थीटा, ये मुझे पहले ही मालूम है, ये मुझे पहले ही मालूम है, ये तो आपके रिकॉर्ड के लिए हो, वरना ये काम बहुत कम टाइम में हो सकता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
प्रश्न संख्या 142, 142 क्या बोल रहा है जरा देखिए। ये आपके सीपीओ 2019 में पूछा गया प्रश्न है और वो भी मेंस का क्वेश्चन था। क्या बोल रहा है ये? टेन इलेवन थीटा बराबर कॉट सेवन थीटा, ऐसा बोला गया। आपको मैंने ये पढ़ा रखा है पहले से कि टेन ए बराबर कॉट बी हो। अगर मैंने बता रखा आपको टेन ए बराबर कॉट बी हो तो हमेशा क्या होता है? हमेशा ये होता है कि ए और बी का मान 90 डिग्री होता है। ये पूरी मैं एक क्लास ले चुका हूं इसके ऊपर बहुत अच्छे से आपको सारी चीजें बताई कब कब एक होता है। अभी अपन रिपीट नहीं करेंगे, टाइम बहुत लग जाएगा, उसकी जरूरत भी नहीं है। तो आपको मालूम है कि टेन ए बराबर कॉट बी, ये ए है और ये बी है, तो वो 90 डिग्री होना चाहिए, यानी कि 11 थीटा प्लस 7 थीटा ये 90 डिग्री के बराबर है। 18 5 90, थीटा की वैल्यू क्या आती है? 5 डिग्री। पूछा क्या है? पूछा है ये आपके सामने, और ये प्रश्न मैंने तो बनाए नहीं है, ज्यादातर प्रश्न एग्जाम में आए हुए उठा रहा हूं मैं। सिक्स थीटा, सिक्स थीटा का मतलब क्या है? 30 डिग्री, पांच छह तीस, तीस डिग्री साइन थर्टी क्या होता है? One by two, one by two, one by two का स्क्वायर करो क्या होगा? One by four, one by four. Sec nine theta, nine theta एक का मतलब पांच है तो पैंतालीस हो गया, तो सेक पैंतालीस कितना होता है? रूट टू, और रूट टू का स्क्वायर कितना होगा? टू। मेरी बात समझ पा रहे हैं? Cos, cosec twelve theta, theta का मतलब पांच है, बारह पांच साठ, तो साठ डिग्री है। कॉसेक के लिए हमेशा आपको याद कराया, आप साइन सिक्सटी याद रखो, रूट थ्री बाई टू उसका उल्टा करो टू बाई रूट थ्री, याद रहे हमेशा, फिर आपको प्रैक्टिस करते करते हो जाएगा। टू बाई रूट थ्री का स्क्वायर, टू का स्क्वायर चार और रूट थ्री का थ्री, तो ये सब कुछ आपके सामने मौजूद है। जो बेस है वो तो बारह आने वाला है क्योंकि एलसीएम बारह दिख रहा है मेरे को। यहां पर बात करूं तो तीन है, यहां पर बात करूं तो चौबीस है, और यहां पर बात करूं तो सोलह, चालीस, तियालीस बटा बारह, तियालीस बटा बारह ऑप्शन नंबर डी, तियालीस बटा बारह ऑप्शन नंबर डी। अब आपको अगर ये कॉन्सेप्ट नहीं पता तो काम अटक जाएगा, ये मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूं, तो आपको ये पता होना चाहिए। Tan A multiply tan B बराबर अगर 90 हो तो टेन ए बराबर टेन बी है और टेन ए बराबर कॉट बी है, क्योंकि कॉट को हम टेन में क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, और पूरा एक सेशन में करा चुका हूं उसके पीछे, आप उसको देख लीजिए तो कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होंगे। प्रश्न संख्या 143 पर चलते हैं। यह प्रश्न आपके ssc cgl में पूछा हुआ प्रश्न है। X square minus one sine theta ये साइन थीटा के साथ में दिया गया है, टू एक्स कॉस थीटा दिया गया है बराबर एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये वन है, एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो टेन थीटा की वैल्यू बताइए। आपको मैं एक बात सिखाना चाहता हूं, बहुत अच्छे से ध्यान देने की कोशिश कीजिएगा। अगर कहीं पर ऐसा मिल जाए, कैसा मिल जाए, देखो यहां पर आपको एक ट्रिपलेट जैसा नजर आ रहा है, तो ट्रिपलेट जैसा नजर, जैसे मान लीजिए मैं कहूं आपको three sine theta plus four cos theta बराबर फाइव, अगर आपको कभी ऐसा मिल जाए तो मैंने आपको पहले भी बता रखा, लेकिन इस प्रश्न की वजह से मैं आपको रिपीट कर रहा हूं इस बात को। अगर ये तीन, चार और पांच, अगर ये ट्रिपलेट है, अगर ये ट्रिपलेट है, लिख लेना, एग्जाम में ढेरों ढेरों बार ये प्रश्न आता है। अगर ये ट्रिपलेट है तो जो साइन के साथ होगा वो हमेशा परपेंडिकुलर होगा, जो कॉस के साथ होगा वो हमेशा बेस होगा, और जो बच गया वो हमेशा हाइपोटेनियस होगा, होगा ही होगा। लेकिन शर्त क्या बोली मैंने, ये एक ट्रिपलेट होना बहुत जरूरी है। अगर ट्रिपलेट नहीं है तो फिर बात नहीं बनेगी। एक बात बताइए, एक बहुत ही कॉमन ट्रिपलेट, क्या हम लोगों ने कई बार बातें की, A square plus B square एक तरफ रख लीजिए, A square minus B square एक तरफ रख लीजिए, और टू ए बी, क्या ये दोनों इधर और ये हाइपोटेनियस, क्या ये ट्रिपलेट बनता है? बिल्कुल बनता है, और इसकी बातें मैं ढेरों बार कर चुका। मैंने आपको यह भी बताया था कि इनमें से किसी एक वेरिएबल को या दोनों को अगर आप कोई नाम दे दें, वैल्यू दे दें, तो भी फर्क नहीं पड़ता। जैसे यहां पर मैं इसके जैसे बनाने की कोशिश कर रहा हूं, अगर मैं बी को एक बनाता हूं तो ये ए स्क्वायर प्लस वन नजर आता है, अगर यहां बनाता हूं तो ये ए स्क्वायर माइनस वन नजर आता है, और यहां अगर मैं वन बनाता हूं तो ये टू ए नजर आता है। जरा कोशिश कीजिए देखने की उस तरफ कि क्या साइन के साथ में ये ऐसा नजर आ रहा है, ए स्क्वायर माइनस वन जैसा, देखो जरा ढंग से। क्या कॉस के साथ कुछ ऐसा नजर आ रहा है, जरा देखो ढंग से, और क्या बाजू में कुछ ऐसा नजर आ रहा है, देखो ढंग से। तो क्या ये एक ट्रिपलेट नजर आता है? कितनी मेहनत होती है प्रश्नों को चुनने में ताकि कम समय में आपके लिए आउटपुट जुटाया जा सके। लेकिन वीडियोस के व्यूज देखकर तो ऐसा लगता है कि जैसे आपको कोई फायदा ही नहीं मिल रहा। आप लोग इसको शेयर करो ज्यादा लोगों में, आप बताइए मेरा मोटिवेशन कैसे बढ़ेगा। अभी करीब करीब तीन साढ़े तीन महीने पहले सत्रह दिसंबर को मेरे फादर की डेथ हो गई थी।
अचानक, और करीब डेढ़ दो महीना मैंने क्लासेस नहीं ली, उसके बाद में मैं वापस कोशिश कर रहा हूं, वरना तो इतने सारे लोग एक साथ देखते थे, वो डिसकंटिन्यू हो गए बहुत सारे लोग, क्योंकि दो महीना मेरी कोई क्लास ही नहीं आई, आप समझ सकते हैं सिचुएशन। लेकिन फिर वापस हिम्मत जुटा के मैं इतनी मेहनत करने की कोशिश कर रहा हूं और उसके बाद में अगर रेस्पॉन्स उतना अच्छा नहीं मिले तो फिर यह बढ़िया बात नहीं है। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं ये FREE कोर्स में भी आपको किसी भी पेड कोर्स से कम कंटेंट नहीं मिले। मैं जब trigonometry पूरी करा दूं फिर आप देख लेना कुछ नहीं बचेगा जो एग्जाम में आ सकता और मैंने ना कराया हो। इसके तुरंत बाद इसी का पार्ट हाइट एंड डिस्टेंस लूंगा, फिर हम करेंगे geometry बिल्कुल तसल्ली से बहुत बढ़िया से, और algebra भी करेंगे और हर चीज करेंगे, लेकिन आपका थोड़ा सहयोग होना भी चाहिए। जरा देखिए अब यहां पर मैं क्या कहना चाह रहा था वो बात को समझाते हुए कि भाई ये दिख रहा है भाई कि साइन के साथ जो है वो परपेंडिकुलर है, जो कॉस के साथ है वो बेस है, और जो बच गया वो हाइपोटेनियस है। बात खत्म, बस कुछ नहीं करना। टेन थीटा का मतलब क्या होता है? साइन अपॉन कॉस। क्या होता है? Sine upon cos. अच्छा, साइन अपॉन कॉस को छोड़ो क्योंकि परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनियस मालूम है, तो अपन बिल्कुल सिंपल बात कर सकते हैं। परपेंडिकुलर अपॉन बेस, क्या बोले बताइए? परपेंडिकुलर अपॉन बेस। अगर हम बात करूं परपेंडिकुलर क्या है यहां पर जो साइन के साथ है, x square minus one, x square minus one, तो ये ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। बेस क्या है? ये रहा टू एक्स। अगर मैं बात करूं यहां पर टू एक्स, तो कहां पर है टू एक्स? ये रहा। तो आंसर ये D, A B C A, printing थोड़ा ऐसा हो गया है, डी है, तो ये बी भी नहीं होगा, ए भी नहीं होगा, तो डी ऑप्शन दीजिएगा। अगर आपको ये ट्रिपलेट का पता है तो ये ट्रिपलेट ना जाने कितनी बार किस किस फॉर्मेट में कैसे कैसे Exams में पूछी जाती है, तो आप इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। प्रश्न संख्या 144 पर बढ़ते हैं, 144, साइन थीटा की वैल्यू दी है इसने p square minus one upon p square plus one, ये आपके cgl 2019 का प्रश्न है, और कॉस थीटा आपको पूछा गया है। आप दो तीन तरह से कर सकते हैं इसको, थोड़ा दिमाग खर्च करेंगे तो काम थोड़ा आसान हो सकता है। एक हिट एंड ट्राई वाली बात करें जरा, देखो मेरे साथ, आपको एक ट्रिपलेट सिखाई थी थ्री फोर फाइव जो ज्यादातर जगह पर लगती है, या तो हम वैल्यूज को पुट करते हैं जो ज्यादातर जगह पर कर लेते हैं, या ट्रिपलेट तीन चार पांच का बहुत इस्तेमाल करते हैं। इधर देखो, एक बात बताओ, साइन थीटा का मतलब होता क्या है? साइन थीटा का मतलब किसका रिलेशन होता है? यह होता है परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस के बीच का रिलेशन, ये बिल्कुल होता है। अगर कोई ऐसी वैल्यू आपको नजर आती है जो उसको सेटिस्फाइड करती हो, अगर इसको कोई सेटिस्फाइड करती हो और कोई ट्रिपलेट बनाती हो, और सबसे कॉमन ट्रिपलेट, दुनिया का सबसे कॉमन ट्रिपलेट क्या है? तीन, चार और पांच। अगर मैं यहां पर ऐसा देखता हूं कि P की वैल्यू को अगर मैं दो रख के ट्राई मारता हूं, अगर P को मैं दो रखकर ट्राई मारता हूं तो दो का स्क्वायर चार माइनस एक तीन आता है और चार प्लस एक पांच आता है। क्या ये हाइपोटेनियस पांच और परपेंडिकुलर तीन अगर होता है तो क्या बेस चार बैठता है? बिल्कुल बैठेगा, ये ट्रिपलेट होती है। क्या ये सेटिस्फाइड करते हैं? बिल्कुल करते हैं, क्योंकि अगर ये सेटिस्फाइड कर रहे हैं तो ये अपने आप सेटिस्फाई करेगा। पूछा क्या है? कॉस थीटा पूछा है। आपको पता है कि कॉस किसके बीच रिलेशन बताता है? कॉस बताता है बेस और हाइपोटेनियस के बीच रिलेशन बताता है। तो बेस क्या है यहां पर? बेस है चार और हाइपोटेनियस क्या है बताइए? पांच। तो उत्तर वो आ जाएगा जो चार और पांच को दिखा दे। अब चार और पांच तो यहां लिखा नहीं है क्योंकि पी के फॉर्मेट में दिया था और पी के फॉर्मेट में पूछा है। तो आपने क्या मानकर निकाला भैया सब कुछ? चार पांच किस क्या मान के निकाला? दो, पी को दो मानकर निकाला ना, तो पी को दो मानकर निकाला तो यहां पर दो निकाल कर देखो, तो ये तो हो नहीं सकता, ये हो सकता है चार, ये भी नहीं हो सकता क्योंकि अगर पी दो है तो फिर चार कैसे हो जाएगा? दो ऑप्शन तो वैसे ही खत्म हो गए। ये चार हो सकता है, ये भी चार हो सकता है, लेकिन नीचे पांच आना चाहिए, ये पांच नहीं हो सकता, ये नीचे तीन हो जाएगा, चार बटा तीन, ये चार प्लस एक पांच होगा। तो आंसर क्या दीजिएगा? Option number A. Option number A is the right answer. आपका काम ये होना चाहिए हमेशा कि आंसर जो भी निकले वो कम से कम टाइम में भी निकले, ये भी बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। प्रश्न संख्या 145, five sine theta minus four cos theta बराबर जीरो, और आपको कहा गया कि थीटा जीरो से 90 डिग्री के बीच में है और ये आपसे पूछा गया है। ध्यान दीजिएगा सभी लोग। अब यहां पर अगर अपन ध्यान दें तो पहली चीज क्या है, फाइव साइन थीटा बराबर है फोर कॉस थीटा के। अगर मैं यहां देखूं साइन थीटा बटा कॉस थीटा, तो क्या मैं यहां पर इसको चार बटा पांच बोल सकता हूं? आज मैंने जो पहला प्रश्न करवाया उसमें मैंने आपको कहा कि आप रेशो का इस्तेमाल इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि लेफ्ट और राइट में पावर सेम नहीं थी, ऊपर और नीचे पावर सेम नहीं थी। यहां पर अगर ध्यान देंगे अगर आप, तो पावर सेम है, यहां भी वन है, यहां भी वन है, तो यहां पर हम रेशो का इस्तेमाल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई तकलीफ नहीं है। तो साइन की जगह चार अगर आप रखोगे तो यहीं मैं रख देता हूं, जरा देखो, साइन की जगह चार रखना है, पांच मल्टीप्लाई चार बीस, और कॉस की जगह रखोगे पांच, पांच मल्टीप्लाई दो दस, और यहां साइन की जगह वही, तो वो तो बीस का बीस ही आना है, और प्लस पांच दिया पंद्रह, यानी ऊपर दस बच गया, नीचे पैंतीस, दस बटा पैंतीस होता है दो बटा सात, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही आंसर कहलाएगा। यह हमारा एक तरीका है और यहां पर हम आसानी से रेशो को पुट कर पा रहे हैं। क्या एक और चीज आपको दिख रही है? आपको मैंने कई बार सिखाया कि रेशो कम से कम होने चाहिए। अब इस प्रश्न में दो रेशो हैं, साइन और कॉस, तो क्या हम किसी एक को दूसरे में आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं? ये तो दिख ही रहा है, कुछ भी नहीं करना। फाइव साइन थीटा का मतलब है फोर कॉस थीटा, तो यहां मैं फाइव साइन थीटा को क्या बोल सकता हूं? फोर कॉस थीटा। जरा देखिए, फोर कॉस थीटा इसको अगर मैं बोल सकता हूं तो four minus two cos theta क्या बचेगा? टू कॉस थीटा बचेगा। और फाइव साइन थीटा को फोर कॉस थीटा बोल सकते हैं तो four plus three seven cos theta हो जाएगा। कॉस से कॉस कट जाएगा तो भी आंसर दो बटा सात ही आएगा, चाहे वैसे करो चाहे ऐसे करो। क्या एक चीज और हम कर सकते हैं, साइन थीटा बटा कॉस थीटा को क्या बोलते हैं हम? टेन थीटा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Tan theta. जिस इंफॉर्मेशन जिस रेशो में अवेलेबल है, अपन क्या प्रयास करते हैं कि प्रश्न का प्रारूप भी उसी रेशो में कन्वर्ट हो जाए, तभी काम बनेगा। अब इधर जरा देखिए तो क्या टेन थीटा बना सकते हैं? हाँ बना सकते हैं। टेन थीटा बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? ऊपर और नीचे कॉस से डिवाइड करना पड़ेगा। ऊपर और नीचे कॉस से डिवाइड करना पड़ेगा तो क्या बनेगा ये? साइन बटा कॉस तो टेन होता है, तो ये बनेगा five tan theta minus two. अब कॉस से डिवाइड करोगे तो कॉस तो कॉस कट जाएगा तो टू रह जाएगा, और ये सेम फाइव टेन थीटा हो जाएगा। ऐसा कैसा? क्योंकि साइन बटा कॉस टेन बनेगा और कॉस से कॉस कटेगा तो तीन रह जाएगा। टेन थीटा की वैल्यू क्या आ रही है? चार बटा पांच, तो पांच मल्टीप्लाई चार बटा पांच माइनस दो और पांच मल्टीप्लाई चार बटा पांच प्लस तीन, नीचे पांच है क्योंकि एलसीएम में पांच तो कट ही जाएगा, और ये बीस माइनस क्योंकि पांच है तो पांच का दुगना दस, बीस माइनस दस दस रह जाएगा। यहां पर बीस प्लस ये पंद्रह बन जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, कट पिट कर वही आंसर आ जाएगा दो बटा सात। ये बहुत ज्यादा जरूरी है कि क्लिक करना चाहिए आपको। क्या क्लिक करना चाहिए? कि ऑप्शन में क्या दिया हुआ है। तो आंसर जो है यहां पर बी ऑप्शन है। ध्यान दीजिएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं अपन, प्रश्न संख्या 146। एक त्रिभुज के दो कोण दिए हैं, एक बटा तीन रेडियन और एक बटा दो रेडियन, और त्रिभुज का तीसरा कोण कितना डिग्री होगा? आपको अगर रेडियन अच्छे से सीखना है, पढ़ना है, तो आप पिछले दो सेशंस देख लो। मैंने रेडियन और डिग्री के जितने जो रिलेशन एग्जाम में आ सकते हैं वो सारे करा दिए, और अगर वो कर लिए तो ये क्वेश्चन भी आपसे आसानी से हो जाएगा।
आप जानते हैं कि त्रिभुज के तीनों एंगल्स का सम डिग्री में 180 होता है, लेकिन रेडियन में पाई रेडियन बोलते हैं अपन। तो तीनों एंगल्स होते हैं पाई रेडियन, होते हैं कि नहीं? और ये जो दो एंगल्स हैं वो कितने बने? एक बटा तीन रेडियन और एक बटा दो रेडियन, यानी कि पांच बटा छह रेडियन। तो अगर मैं इसमें से इसको मैं बाईस बटा सात बोलूं और इसको मैं बोलूं पांच बटा छह, तो रेडियन में मुझे मिलने वाला है सात छह बयालीस, छह को करो तो एक सौ बत्तीस है और सात को करो तो पैंतीस है, बत्तीस हटा दो तो नाइन्टी सेवन बटा बयालीस रेडियन, नाइन्टी सेवन बटा बयालीस रेडियन। अगर इसने तीसरा एंगल हमसे रेडियन में पूछा होता तो ये आंसर सही था, लेकिन इसने तो डिग्री में पूछा, तो फिर अपन क्या करते हैं, रेडियन को डिग्री में बदलने के लिए 180 बटा पाई से मल्टीप्लाई करते हैं, जो हम ऑलरेडी खूब डिस्कस कर चुके हैं कल और परसों। 180 बटा पाई, पाई मतलब 22 बटा सात, तो 22 नीचे 7 ऊपर, 7 से काटो 6 बार, 6 से काटो 30 बार, और 30 को फिर 2 से काट दो 15 और 11 बार, 15 7 105, 135, 145 बटा 11। अगर मैं बात करूं 1, 33, 32, 2 और ये 3, यानी 132 सही 3 बटा 11, ये एक बार जा रहा है, फिर 3 है तो 33, 3 बार जा रहा है, 2 तो 22, 2 बार जा रहा है, फिर 3 बच रहा है, 132 3 बटा 11, ऑप्शन नंबर बी। इसके बारे में ज्यादा बात नहीं करेंगे अपन, ऑलरेडी कल परसों में खूब बातें हो चुकी है। प्रश्न संख्या 147 पर आइएगा सब लोग। अगर आप ढंग से करें तो इसको बिना लिखे कर सकते हैं। आपको पता है 90 माइनस थीटा जब भी आपको दिखता है तो साइन कॉस में चेंज होता है, होता है कि नहीं? कॉस साइन में चेंज होता है। तो एक बार आपको सिखाने के लिए थोड़ा मैं एक स्टेप आपको लिखता हूं। आप यहां पर कॉस को क्या बोल सकते हैं? साइन, साइन फोर थीटा, बताइए साइन की पावर फोर थीटा। और यहां पर अगर मैं बात करूं तो आपको मालूम है ये साइन है, तो आप इसको क्या बोलेंगे? कॉस स्क्वायर थीटा, और माइनस वन ऐसे कैसे रहने दीजिए। अगर मैं यहां इसके आगे बात करूं, समझने की कोशिश कीजिएगा, तो देखो यहां पर चूंकि 90 माइनस थीटा था इसलिए मैंने इस कॉस को साइन में चेंज किया, ये 90 माइनस थीटा था इसलिए मैंने साइन को क्या किया, कॉस में चेंज किया। अगर आप यहां गौर करें तो आपको दिख रहा है cos square theta minus one, आपको मालूम है sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है। Cos square theta minus one क्या होगा? माइनस साइन स्क्वायर थीटा। क्या होगा? Minus sine square theta. तो मैं क्या कह सकता हूं, वन अपॉन साइन की power four theta minus one upon sine square theta. क्या मैं ऐसा कह सकता हूं? आगे अगर मैं यहां पर एलसीएम लेने की बात करता हूं तो साइन की पावर फोर थीटा मैं एलसीएम ले सकता हूं, तो वन माइनस क्या बचेगा बताइए, साइन स्क्वायर थीटा, ये सब रूट में चल रहा है। One minus sine square theta क्या होता है, cos square theta upon sine की पावर फोर थीटा, ये सब रूट में चल रहा है। और जब मैं इसको बाहर निकालूंगा तो क्या बचेगा, इधर बचेगा कॉस थीटा और इधर बचेगा साइन स्क्वायर थीटा। आप जानते हैं cos upon sine cot theta होता है, कॉस अपॉन साइन क्या होता है, कॉट थीटा होता है, और नीचे वन अपॉन साइन और बच रहा है, तो कॉट के साथ वन अपॉन साइन का रेसिप्रोकल कॉसक और होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही आंसर है। थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे तो लिखे बिना काम चल सकेगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं, प्रश्न संख्या 148। एक चीज देखते ही पता लगता है sec theta plus tan theta. अगर आपको sec theta plus tan theta दिख रहा है तो sec theta minus tan theta चाहिए ही चाहिए। अगर आपको cosec theta minus cot theta दिख रहा है तो cosec theta plus cot theta चाहिए ही चाहिए। स्क्वायर में दिख रहा है तो स्क्वायर में चाहिए, उसके बिना काम नहीं होगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप बनाने के लिए क्या करेंगे, आपको यहां सेक थीटा चाहिए, ऊपर और नीचे सेक थीटा से आपको क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर आप सेक थीटा से मल्टीप्लाई करते हैं तो ऊपर बनता है cot theta multiply sec theta, और यहां मैं बात करूं अभी तो वन माइनस साइन थीटा और ये sec theta plus tan theta तो ऐसे कैसे रहने दो, सेक थीटा को इससे करोगे तो क्या होगा, सेक थीटा और minus sine multiply sec, sec का मतलब क्या, वन अपॉन कॉस, तो साइन अपॉन कॉस क्या होगा, tan theta. Sec theta minus tan theta, sec theta plus tan theta, ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, दोनों का प्रोडक्ट क्या होता है, वन, तो नीचे क्या हो गया, वन। क्या रिजल्ट बना, वन। लेकिन आगे भी सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि ये तो सिंगल रेशियो में दिया हुआ है। तो कॉट थीटा को क्या बोलते हैं, cos theta upon sine theta. Practice करेंगे तो ये जल्दी से हो जाएगा। और ये वन अपॉन कॉस थीटा काट दीजिए, वन अपॉन साइन थीटा का रेसिप्रोकल है कॉसेक थीटा, आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न संख्या एक सौ उनचास आपके cgl मेंस में आया हुआ प्रश्न है, जरा ध्यान दीजिएगा। टेन की power four theta tan square theta बराबर वन। आपको याद हो तो इसमें क्या है, one plus tan square theta sec square theta होता है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात क्या है, आपको क्या चाहिए नजर उस पर रखिए। आपको इसने टेन में नहीं पूछा, इसने आपको कॉस पूछा है, तो आपको ऐसा कुछ करना पड़ेगा ताकि ये टेन की जो इंफॉर्मेशन है ये कॉस में चेंज हो जाए, वरना मैं कहां से लाऊंगा, मेरे को इंफॉर्मेशन तो कॉस में चाहिए। अब देखो हम क्या कर सकते हैं इस पार्ट से। अगर मैं यहां बात करूं तो tan square theta, tan square theta मैं कॉमन ले सकता हूं, तो क्या बचेगा मेरे पास, tan square theta plus one बचेगा, बराबर वन है। और tan square theta plus one को बोलते हैं सेक स्क्वायर थीटा, तो tan square theta multiply sec square theta बराबर वन।
क्या मैं यहां पर टेन स्क्वायर थीटा को one upon sec square theta बोल सकता हूं? क्योंकि मेरी नजर, मेरी नजर तो कॉस पर है, कॉस, मुझे सेक से मतलब नहीं, टेन से मतलब नहीं, मुझे तो कॉस चाहिए। अब कॉस का रेसिप्रोकल क्या होता है? सेक, तो मैं उस पर दिमाग लगा रहा हूं। तो मैं यहां पर कह सकता हूं कि टेन स्क्वायर थीटा जो है वो किसके बराबर है बताइए? कॉस स्क्वायर थीटा के। अब मुझे आप इतना सा बता दीजिए, कॉस स्क्वायर थीटा जो है वो किसके बराबर हो रहा है? टेन स्क्वायर थीटा के, बिल्कुल है। तो क्या कॉस की पावर फोर थीटा टेन की पावर फोर थीटा के बराबर नहीं होगा? बिल्कुल होगा, ये भी टेन की पावर फोर थीटा के बराबर होगा। और ये आपसे पूछा गया है, तो क्या ये वही नहीं बन गया जो दिया गया है आपको? तो जो वो जो दिया गया वही बन गया है, तो आंसर भी वही आएगा जो दिया गया है, यानी कि आंसर क्या दीजिएगा? ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न संख्या 150, आज क्लास का समय 7 बजे का है, सवा सात ऑलरेडी बज चुके हैं। आज मैं कहीं चला गया और मेरे को बहुत ज्यादा टाइम लग गया आने में, तो आने में ही मेरे को 6 से ज्यादा बज गए थे, तो क्लास ये शूट करने में लेट हो गई, तो सवा सात तो अभी बज रहे हैं, तो थोड़ा 5-10 मिनट और लगेंगे, अब फिर आपको क्लास मिलेगी, इसीलिए आज की क्लास लेट हो गई। एक क्वेश्चन और करते हैं, 155 तक है, लेकिन आज मैं थोड़ा इतना ही करूंगा क्योंकि ऑलरेडी लेट हूं क्लास के लिए। Sec theta minus tan theta one plus sine theta divide sine theta. देखो आप इसको खुद करेंगे, इसको खुद करेंगे क्योंकि ऐसा ही प्रश्न मैंने आज कराया आपको। आपको मैं क्या क्लू दे रहा हूं? Sec theta minus tan theta दिख रहा है, तो मुझे sec theta plus tan theta चाहिए ही चाहिए, और इसके लिए क्या करना पड़ेगा ये आप जानते हैं बहुत अच्छे से। उम्मीद करता हूं सेशंस में आपको मजा आ रहा है। 150 नंबर आप कमेंट करके जरूर बताएं मेरे को कि आंसर क्या होता है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।